गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं doctor Sucheta Verma, assistant professor political science, SPC government college Bhim. आज हम बीए पार्ट सेकंड के पेपर सेकंड के टॉपिक राजनीतिक दलों का महत्व के बारे में अध्ययन करेंगे। वर्तमान समय में शासन के विविध रूपों में प्रजातंत्र सबसे अधिक लोकप्रिय है और प्रजातांत्रिक शासन के दो प्रकार होते हैं। पहला है प्रत्यक्ष प्रजातंत्र और दूसरा है अप्रत्यक्ष प्रजातंत्र या प्रतिनिध्यात्मक प्रजातंत्र। राज्यों के वृहद जनसंख्या और क्षेत्र की विशालता के कारण वर्तमान समय में विश्व के लगभग सभी राज्यों में प्रतिनिध्यात्मक प्रजातंत्रीय शासन व्यवस्था प्रचलित है। इस शासन व्यवस्था के अंतर्गत जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनती है और इन प्रतिनिधियों द्वारा शासन कार्य किया जाता है। जनता द्वारा अपने प्रतिनिधियों के निर्वाचन और प्रतिनिधियों द्वारा शासन व्यवस्था के संचालन की इस संपूर्ण प्रक्रिया को पूर्ण करने के लिए राजनीतिक दलों के अस्तित्व की अनिवार्यता है। इसके अतिरिक्त प्रजातंत्रात्मक शासन व्यवस्था लोकमत पर आधारित होती है और राजनीतिक दल लोकमत के निर्माण और उसकी अभिव्यक्ति के सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन होते हैं। अब हम दलीय व्यवस्था की विशेषताएँ देखते हैं या इसकी विकृतियाँ दोष क्या हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2015 तथा 2019 तक के काल में लगभग तीन बार 1967, 1977 और 1989 में ऐसा लगा कि भारत की दलीय व्यवस्था नवीन दिशा ग्रहण करने जा रही है और संभवतः अब राजनीतिक ध्रुवीकरण की स्थिति प्राप्त हो जाएगी। लेकिन तीनों ही बार ऐसा नहीं हो पाया और राजनीतिक दलों की बड़ी संख्या राजनीतिक रंगमंच पर बनी रही। पंद्रहवीं लोकसभा के चुनाव में जनता ने पुनः राजनीतिक परिपक्वता का परिचय दिया और राजनीतिक दलों के प्रसंग में जनता का संदेश था कि हम राष्ट्रीय स्तर पर एक दलीय सरकार चाहते हैं, लेकिन यदि परिस्थितियाँ वश मिलीजुली सरकार का निर्माण जरूरी हो जाए तब क्षेत्रीय दलों को उसमें निर्णयकारी भूमिका या शासन पर दबाव डालने की भूमिका प्राप्त नहीं होनी चाहिए। देश में बहुदलीय व्यवस्था होते हुए भी जनता राष्ट्रीय स्तर पर दो प्रमुख दलों की व्यवस्था तथा यदि संभव न हो तो एक दल की प्रधानता वाली बहुदलीय व्यवस्था चाहती है। सोलहवीं तथा सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में जनता ने अपनी राजनीतिक परिपक्वता को सिद्ध करते हुए राष्ट्रीय स्तर पर एक दलीय सरकार की स्थापना की। इन चुनावों में भारतीय मतदाताओं ने भाजपा के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के पक्ष में जनादेश दिया, जिसमें हम देखते हैं कि सोलह सोलहवीं लोकसभा में तो भाजपा को 282 282 सीटों के साथ पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ था।
और सत्रहवीं लोकसभा के जो चुनाव हुए 2019 में, उसमें अकेले भाजपा को 303 सीटें तथा भाजपा का जो गठबंधन है, जिसे एनडीए के नाम से भी जाना जाता है, उसके तीन सौ तिरपन सीटें प्राप्त हुई। इन चुनावों में भारत में लंबे समय से चले आ रही अल्पमत और जो ढीले ढाले गठबंधनों की जो सरकारों का दौर था, वो समाप्त हो गया है और बहुमत वाले किसी एक दल के शासन का युग लौट गया है। भारत में सदैव ही बहुदलीय व्यवस्था रही है। इस बहुदलीय व्यवस्था का विकास बहुदलीय व्यवस्था में एक दल की प्रधानता से प्रधानता के लिए दो राजनीतिक दलों या दो राजनीतिक गठबंधनों में प्रतियोगिता तथा अब पुनः बहुदलीय व्यवस्था में एक दल की प्रधानता की दिशा में हुआ है। आपातस्वरूप कुछ समय 1977 से 79, 89 से 90 को छोड़कर स्वतंत्रता प्राप्ति से लेकर 1996 तक के भारतीय राजनीति में कांग्रेस दल को प्रधानता की स्थिति प्राप्त रही, लेकिन 1989 से ही कांग्रेस की लोकप्रियता में कमी और भाजपा की लोकप्रियता में वृद्धि की स्थिति प्रारंभ हो गई थी। परिणामतः 1998 से 2003 के वर्षों में भाजपा ने भारतीय राजनीति के सबसे प्रमुख दल और गठबंधन के आधार पर केंद्र में शासक दल की स्थिति प्राप्त कर ली। अप्रैल मई 2004 में चौदहवीं लोकसभा के चुनाव संपन्न हुए और इन चुनावों के परिणाम स्वरूप कांग्रेस ने भारतीय राजनीति के सबसे प्रमुख दल और कांग्रेस के नेतृत्व में गठित संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन ने शासक दल की स्थिति प्राप्त कर ली। पंद्रहवीं लोकसभा में कांग्रेस के नेतृत्व में गठित संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन को चौदहवीं लोकसभा की तुलना में अधिक स्पष्ट जनादेश प्राप्त था। चुनाव ने इस गठबंधन सरकार में कांग्रेस की स्थिति को अपेक्षाकृत मजबूत स्थिति प्रदान की थी। मई 2014 में सोलहवीं लोकसभा के चुनाव में जनता ने भाजपा के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के पक्ष में जनादेश दिया व स्वयं भाजपा को 282 स्थानों के साथ पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। इसी प्रकार मई 2019 में सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव में भाजपा के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के पक्ष में जनादेश जनता ने दिया और स्वयं भाजपा को 303 स्थानों के साथ पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। इस प्रकार तीस से अधिक वर्षों बाद किसी पार्टी को अपने बलबूते पर पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ और पुनः एक दल की प्रधानता वाली बहुदलीय व्यवस्था का युग लौटा। आज की परिस्थितियों में दलीय व्यवस्था की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं या कहें विकृतियों और दोषों का उल्लेख हम कर सकते हैं। जैसे पहली है बहुदलीय व्यवस्था। भारत में ब्रिटेन या अमेरिका की तरह द्विदलीय पद्धति नहीं है, वरन बहुदलीय पद्धति है। भारत की बहुदलीय व्यवस्था में 1988 तक लगभग सदैव ही किसी एक राजनीतिक दल की प्रधानता वाली स्थिति रही, लेकिन 1989 से लेकर 2009 में पंद्रहवीं लोकसभा का गठन होने के पूर्व तक किसी एक राजनीतिक दल या दलीय गठबंधन को प्रधानता की स्थिति प्राप्त नहीं रही। चौदहवीं लोकसभा में कांग्रेस सबसे बड़ा दल था तथा पंद्रहवीं लोकसभा में कांग्रेस ने अपनी स्थिति में सुधार किया था। 2014 में संपन्न सोलहवीं लोकसभा तथा लोकसभा चुनावों से ठीक पहले देश में कुल एक हज़ार छः सौ सत्तासी राजनीतिक दल थे और 464 दलों ने चुनाव में भाग लिया था। जुलाई 2015 में देश में कुल मिलाकर दलों की संख्या 1866 हो गई थी। बहुदलीय व्यवस्था का जो रूप है उसका कारण लोकसभा चुनाव में खंडित जनादेश ही प्राप्त होता है। खंडित जनादेश का आशय है लोकसभा में किसी एक राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त न होना। ऐसी स्थिति में एक दलीय सरकार का नहीं वरन गठबंधन सरकार का ही गठन हो पाता है। सोलहवीं लोकसभा के चुनाव में लगातार त्रिशंकु जनादेश का इतिहास टूट गया। इन चुनावों में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का नेतृत्व कर रही भाजपा को पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। इस प्रकार देश की बहुदलीय व्यवस्था में एक दल की प्रधानता वाली बहुदलीय व्यवस्था की पुनः स्थापना हुई और हमने देखा कि मई 2019 के सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव में भी यही ट्रेंड बना रहा। राजनीतिक दलों में बिखराव, विभाजन और दलीय व्यवस्था में अस्थायित्व। भारतीय राजनीति में न केवल अनेक दल हैं, वरन इन राजनीतिक दलों में बिखराव, विभाजन और अस्थायित्व की स्थिति भी बनी हुई है। सर्वप्रमुख राजनीतिक दल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1969 में विभाजन हुआ और इस विभाजन से जन्म लेने वाले राजनीतिक दल कांग्रेस, सत्ता कांग्रेस का 1978 में 1978 में विभाजन से जिस कांग्रेस आई का जन्म हुआ था उसका विभाजन उन्नीस तथा 1999 में फिर हुआ। 1977 में सत्तारूढ़ जनता पार्टी कालांतर में चार भागों में विभक्त हो गई। विभाजन और विलय की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप 1988 में जनता दल की स्थापना हुई और केवल कुछ समय के लिए इस दल ने एक बड़ी राजनीतिक शक्ति का रूप प्राप्त कर लिया था। लेकिन नवंबर नब्बे में जनता दल में विभाजन की स्थिति बनी और इसके बाद जनता दल में बिखराव और विभाजन की प्रक्रिया निरंतर जारी रही। न केवल तथाकथित राष्ट्रीय दल वरन डीएमके, अकाली दल, केरल कांग्रेस, शिवसेना जैसे क्षेत्रीय दल भी अनेक भागों में विभक्त हैं। स्थिति यह है कि आज एक राजनीतिक दल जन्म लेता है, कल उसमें टूटन, समाप्ति या अन्य किसी दल में उसके विलय की स्थिति पैदा हो जाती है। इस प्रकार राजनीतिक दलों में कोई स्थायित्व नहीं है और राजनीतिक चित्र में अस्पष्टता बनी हुई है। भारत में दलीय व्यवस्था की निश्चित रूप से बड़ी विकृति है। तीसरा पॉइंट है इसमें अधिकांश राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र और अनुशासन का अभाव पाया जाता है। यह राजनीतिक दलों के प्रसंग में एक खेदजनक तथ्य है कि इनमें आंतरिक लोकतंत्र का अभाव है और वे अनुशासनहीनता से पीड़ित हैं। अधिकांश राजनीतिक दलों में लंबे समय से संगठनात्मक चुनाव नहीं हुए थे। सब कुछ तदर्थ एडॉक बेसिस पर मनोनयन की पद्धति के आधार पर चल रहा था। चुनाव आयोग के निर्देश के कारण पहली बार मई जून 1997 में, दूसरी बार 2000 में और तीसरी बार 2003 में और चौथी बार 2006 में, पांचवी बार 2009-10 में राजनीतिक दलों के संगठनात्मक चुनाव संपन्न हुए। लेकिन इन चुनावों में निश्चित रूप से अनेक कमियाँ रहीं। सामान्य स्थिति यह है कि दलों का निर्माण हुए किन्हीं प्रक्रियाओं, मर्यादाओं, सिद्धांतों या कानूनों के आधार पर नहीं होता है। दलों की आय व्यय का कोई लेखा जोखा सदस्यों के सामने प्रस्तुत ही नहीं किया जाता। चौथा है, संख्या बल की दृष्टि से शक्तिशाली लेकिन विभाजित विपक्ष। 1967 से 70, 77 से 77 से 79 के काल को छोड़कर भारतीय राजनीति में सामान्यतः कमज़ोर और विभाजित विपक्ष की स्थिति रही। लेकिन नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं लोकसभा के चुनावों ने विपक्ष की संख्या बल की दृष्टि से शक्तिशाली बनाया। बारहवीं और तेरहवीं लोकसभा चुनाव के बाद भाजपा के नेतृत्व में मिलीजुली सरकारों का गठन हुआ और मुख्य विपक्षी दल की स्थिति कांग्रेस ने प्राप्त कर ली। बारहवीं और तेरहवीं लोकसभा में विपक्ष संख्या बल की दृष्टि से शक्तिशाली होते हुए भी एक कमजोरी से पीड़ित था और वह कमजोरी थी विपक्ष का विभाजित होना। विपक्ष की इस विभाजित स्थिति के कारण अप्रैल निन्यानवे में विपक्ष ने वाजपेयी सरकार को गिरा दिया, लेकिन वह देश को वैकल्पिक सरकार नहीं दे पाए। चौदहवीं लोकसभा में मुख्य विपक्षी दल की स्थिति भाजपा भाजपा को प्राप्त थी और विपक्षी गठबंधन के रूप में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन था। पंद्रहवीं लोकसभा में भी यही स्थिति थी। सोलहवीं लोकसभा के चुनाव में भाजपा के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को ऐतिहासिक सफलता प्राप्त हुई और भाजपा को स्वयं पूर्ण बहुमत प्राप्त हो गया। वहीं कांग्रेस को अब तक की सबसे बड़ी हार का सामना करना पड़ा। इतनी बड़ी हार की मुख्य विपक्षी दल होने का रुतबा भी उसे हासिल नहीं हो पाया। कमोबेश यही स्थिति सत्रहवीं लोकसभा मई 2000 के चुनाव के बाद भी कांग्रेस की हुई। अब उसे अन्य विपक्षी दलों के साथ मिलकर विपक्ष की भूमिका का निर्वाह करना पड़ रहा है। राज्य स्तर पर अधिकांश राज्यों में विपक्ष पर्याप्त शक्तिशाली नहीं है। क्षेत्रीय दलों की शक्ति में निरंतर वृद्धि। 1996 से 2014 के काल तक भारत के राजनीतिक दलों के प्रसंग में जो सबसे महत्वपूर्ण स्थिति रही, वह क्षेत्रीय दलों की शक्ति में निरंतर वृद्धि रही है। नवीन संविधान लागू किए जाने के कुछ वर्षों के बाद ही भारतीय राजनीति में क्षेत्रीय दलों का अस्तित्व रहा है। प्रमुख क्षेत्रीय दल हैं द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम, अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम, अकाली दल, मुस्लिम लीग, मुस्लिम मजलिस, केरल कांग्रेस, शिवसेना, तेलुगु देशम, नेशनल कॉन्फ्रेंस आदि। इसके अतिरिक्त नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम में तो नागालैंड लोकतांत्रिक दल, मणिपुर मणिपुर पीपल्स पार्टी और सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट आदि क्षेत्रीय दल ही प्रभावशाली रहे हैं। उन्नीस तक स्थिति यह थी कि क्षेत्रीय दल लोकसभा चुनाव में अपनी शक्ति और प्रभाव का सीमित परिचय ही दे पाते थे। लेकिन ग्यारहवीं, बारहवीं, तेरहवीं और चौदहवीं लोकसभा के चुनाव में क्षेत्रीय दलों की शक्ति में भारी वृद्धि हुई। इन लोकसभाओं में क्षेत्रीय दलों ने क्रमशः 125, 170, एक और 171 स्थानों को प्राप्त किया। 96 से लेकर 2004 तक सभी केंद्रीय सरकारों के गठन और कार्यकरण में क्षेत्रीय दलों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कुछ क्षेत्रीय दलों या गुटों ने तो भारतीय राज व्यवस्था में निर्णयकारी स्थिति भी प्राप्त कर ली।